नमस्कार, स्वागत है आपका Lok Sabha TV पर। मैं हूं मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Saansad Se Samwad। इस बार हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की बागपत संसदीय सीट से भाजपा सांसद डॉक्टर सत्यपाल सिंह जी से। डॉक्टर सत्यपाल सिंह जी मुंबई के पुलिस कमिश्नर रह चुके हैं और पुलिस कमिश्नर से सीधे उनका राजनीति में आना हुआ। अब पाँच साल पुराने सांसद हो चुके हैं राजनीति में, अब राजनीति के मजे हुए खिलाड़ी माने जाने लगे हैं, क्योंकि चौधरी अजीत सिंह की जो कर्म भूमि है एक तरह से बागपत, उसके आसपास का इलाका, जाटों के नेता माने जाते थे, उन उस परिवार को दोबारा हरा कर वो लोकसभा में, सत्रहवीं लोकसभा में पहुंचे हैं। मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में वो मंत्री भी रहे। उनसे हम जानने समझने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने अपने संसदीय क्षेत्र के लिए पहले कार्यकाल में अपने क्या किया और भविष्य में उनकी क्या योजना है। डॉक्टर सत्यपाल सिंह जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। सबसे पहले तो सवाल यही उठता है डॉक्टर सत्यपाल सिंह जी कि आप मुंबई के पुलिस कमिश्नर थे, राजनीति में आए आप, लोगों को लगा कि पुलिस कमिश्नर राजनीति में आया है तो शायद जैसे और नौकरशाह आते हैं उसी प्रकार की पारी रहेगी, लेकिन आपने अभी सत्रहवीं लोकसभा के सब चुनाव हुए तो आपने उस परिवार के वारिस को हराया जिसके बारे में ये माना जाता है कि वो जाटों, जाट परिवारों की रहनुमाई करता है, किसानों के नेता हैं उसका परिवार। आप अब मजे हुए राजनीतिक खिलाड़ी माने जाने लगे हैं, तो आपका अनुभव कैसा रहा पाँच साल का?
देखिए मनोज जी, सबसे पहले तो मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ कि आपने मुझे इस कार्यक्रम में बुलाया और मैं आपके माध्यम से मैं बागपत के नागरिकों का, जिन लोगों ने मुझे दोबारा चुन करके इस सत्रहवीं लोकसभा में भेजा है, उन सब लोगों का मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। क्योंकि पिछले पचास साठ वर्षों में इस क्षेत्र के लोगों ने ऐसा महसूस किया, एक ठगा सा महसूस किया कि जिन लोगों के पीछे, जिन नेताओं के पीछे रात दिन ये लोग लगे रहते थे, मरने मारने के लिए तैयार रहते थे, गरीब लोगों को वोट नहीं डालने देते थे, उन नेताओं ने इनका कोई भला नहीं किया।
जी। जी।
और लोगों को बड़ी उम्मीद थी जब मैं आया और जब इलेक्शन हुआ था 2014 का,
जी।
मैं लोगों को ये कहा करता था, मुझे विश्वास है आप भी शायद तब गए थे उस जब तर समय पर, मैं कहता था कि यहाँ पर ये बागपत जो क्षेत्र है दिल्ली से 15 किलोमीटर दूर है, पर विकास से 1500 किलोमीटर दूर है।
जी। जी।
यहाँ सड़कों में गड्ढे नहीं, गड्ढों में सड़कें हैं।
जी।
और इसलिए मैंने जो कहा था वो मैंने करके दिखाने की कोशिश की। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी, उनके आशीर्वाद से और हमारे पिछले लगभग दो अढ़ाई वर्षों से जो उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की योगी जी की सरकार आई, उससे हमारे विकास के जो कार्य थे उसमें बहुत बड़ी गति पकड़ी।
जी।
जैसे मैंने कहा था कि सबसे बड़ी समस्या वहाँ पर ये थी कि सड़कें नहीं थी। मैंने जो है विशेष रूप से दिल्ली से सहारनपुर जाने वाली जो सड़क है उसको केवल ठीक नहीं करवाया, उसको मैंने राष्ट्रीय महामार्ग बनवा दिया। काफ़ी उसमें काम हो चुका है और तेज़ गति से चल रहा है। केवल एक नहीं, ईस्टर्न पेरिफेरी मेरे क्षेत्र से गई, दिल्ली से सहारनपुर राष्ट्रीय महामार्ग बना, बागपत से मेरठ जाने वाली रोड जो भी राष्ट्रीय महामार्ग में वो बदली गई, उस पर भी अभी काम शुरू हो रहा है। हमारे इस क्षेत्र के अंदर जिसको हम कहते हैं यातायात के साधन, हम लोगों को बड़ी परेशानी थी।
जी।
एक नई ट्रेन में लेकर के गया और मैं इस प्रोग्राम में तत्कालीन रेल मंत्री माननीय श्री सुरेश प्रभु जी का भी आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने हमको एक डेमो ट्रेन दी जो दिल्ली में, दिल्ली से दो चक्कर वहाँ पर लगाती है।
जी।
दिल्ली से सहारनपुर वाली हमारी जो रेलवे लाइन है वो 113 साल पुरानी है, 1906 में बनी थी।
जी।
इस क्षेत्र ने बड़े-बड़े नेता देखे, बड़े-बड़े मंत्री देखे, पर किसी ने ऐसा महसूस नहीं किया, किसी ने कोशिश नहीं की इस रेलवे लाइन का दोहरीकरण किया जाए, इसका जो है विद्युतीकरण किया जाए।
जी।
ये भी शायद मेरे ही भाग्य में था कि मैं अपने इस क्षेत्र को ये दे सकूं, केवल बागपत को नहीं, पश्चिमी उत्तर प्रदेश को मैं दे सकूं।
जी।
तो एक नहीं, मैं अगर बोलने लगूंगा तो मैं
जी। अ, मैं, मैं सतपाल जी, जा, मैं जानना आपसे चाहूँगा, आपके क्षेत्र की जनता भी ये जानना चाहेगी, आप सोलहवीं लोकसभा के सदस्य रहे और अब सत्रहवीं लोकसभा के भी आप सदस्य हैं। आप पिछले पाँच साल में जो आपका चौदहवीं, अ, सो-, अ, सोलहवीं लोकसभा का आपका, अ, स-, सदस्य के तौर पे आपने काम किया अपने क्षेत्र में, ऐसे उल्लेखनीय काम जैसे आपने बताया सड़कों का जाल आपने फैलाया, ऐसे उल्लेखनीय काम आपने और कौन से किए जो आप मानते हैं कि आपकी एक बड़ी उपलब्धि रही, क्षेत्र की जनता के लिए, अ, सुविधाजनक आपने चीजें दी?
मैं संक्षेप में बताना चाहता हूँ मनोज जी।
जी।
जैसे मैंने रोड और ट्रेन का बताया, पूरे देश में तेरह केंद्रीय विद्यालय मंजूर हुए, एक बागपत को मिला।
पूरे देश के अंदर केवल मात्र छः, जिसको हम C G H S wellness centre बोलते हैं, पूरे देश के अंदर केवल छः मंजूर हुए, एक बागपत को मिला। हमारे लोग पैंसठ वर्षों से इस बात की बाट देख रहे थे कि हरियाणा और उत्तर प्रदेश को बागपत को जोड़ने वाले कि जमुना नदी पर एक पुल बनाया जाए, वो पुल अभी बन रहा है। मैंने लगभग पिछले पाँच वर्षों में आठ बड़े बड़े रोजगार मेले लगाए और आपको जानकर के बड़ी खुशी होगी, रोजगार मेले लगे, दो बार फौज की भर्ती हुई जो उससे पहले कभी नहीं हुई बागपत के अंदर, दिल्ली पुलिस की भर्ती हुई। और दिल्ली पुलिस की भर्ती तो ऐसा उसका इतिहास है कि उत्तर प्रदेश में केवल तीन ही जगह हुई। एक इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी के कार्यक्षेत्र बनारस में हुई, दूसरी उस समय के जो गृह मंत्री थे माननीय राजनाथ सिंह उनके लखनऊ में हुई, और तीसरी केवल मात्र बागपत में हुई। और इसलिए फौज की भर्ती, पुलिस की भर्ती, रोजगार मेले लगभग आठ हज़ार से ज़्यादा युवाओं को, लड़के लड़कियों को हम रोजगार देने में जो है वो बन पाए हैं, सफल हुए हैं। इसी तरह से हम लोगों ने अपने क्षेत्र के अंदर, जैसे मैंने कहा, हमारा जो हॉस्पिटल था, हमारे एक सी जी एस वेलनेस सेंटर तो आया ही है, उसके अलावा हमारा जो सरकारी हॉस्पिटल था उसके अंदर एक साढ़े सात करोड़ रुपए की बड़ी मशीन जो है कैट मशीन उसके अंदर दिलवाई गई और उसके अंदर काफ़ी काफ़ी उसके अंदर सुविधा दिलवाई गई।
जी,
हमारे क्षेत्र के बच्चे जो हैं यहाँ पर दिल्ली में आकर के वो कर सकें, एक उनके लिए हम लोगों ने जिसको हम बोलते हैं स्किल डेवलपमेंट सेंटर जो है वो बागपत के अंदर शुरू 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 किया। एक के बाद एक जैसे मुझे महसूस होता गया, लोग इस बात के महसूस करें। पहली बार सोचे कि हमारा जो बागपत ज़िला है बाईस सालों से बना हुआ है, किसानों का क्षेत्र है ये, और किसानों की जो बड़ी बड़ी समस्याएं थी, एक तो हमारे यहाँ देखिए नहरें हमारे यहाँ हैं, लेकिन हमारे यहाँ बाईस साल के बाद भी हमारे यहाँ कोई सिंचाई खंड नहीं था।
जी,
मैंने एक सिंचाई खंड वहाँ नया बनवाया बागपत के अंदर, उसके इंजीनियर वहाँ बैठते हैं। एक हमारी चौगावा नहर है जिसमें पानी कभी नहीं आया, चालीस साल से नहर बनी है, उसके अंदर पानी आना शुरू हुआ। हमारा जो है बाईस साल से हमारा जो एक मलकपुर जो है हमारा एक शुगर मिल है प्राइवेट पार्टी का, और उसमें जो है पिछले बाईस वर्षों से बार बार ऐसा होता, कभी भी जो है कि किसानों के गन्ने का भुगतान समय पर नहीं होता था। वो पहली बार पिछले वर्ष जो है थोड़ा भी बचा है मैं कहता हूँ, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि इस साल का भुगतान उसका हुआ है। तो ऐसे एक के बाद एक जो काम जो लोग महसूस करते थे कि होना चाहिए, वो मुझे करने का जो है सौभाग्य मिला।
जी। आ, गन्ना किसानों की अगर मैं बात करूं तो एक उनके भुगतान का मुद्दा एक बड़ा मुद्दा रहा है और रह रहकर ये मुद्दा जो है कभी-कभी उग्र रूप भी उत्तर प्रदेश में लेता है।
आंदोलन के रूप में भी ये समस्या सामने आती है और ख़ासतौर से जो आपका संसदीय क्षेत्र है उसके आसपास का जो इलाका है, या मैं पूरे उत्तर प्रदेश की बात करूं तो गन्ना किसानों के भुगतान का मामला एक बड़ी समस्या रहा है। आ, आपने अपने संसदीय क्षेत्र के लिए कहा प्रयास किया कि उस क्षेत्र के किसानों को भुगतान मिल जाए। अगर मैं पूरे उत्तर प्रदेश के संदर्भ में या पश्चिम उत्तर प्रदेश के संदर्भ में आपसे समझना चाहूं तो आपकी सरकार ने क्या करा, उत्तर प्रदेश सरकार ने क्या करा?
देखिए, ये बात सही है और मैं इसका पूरा श्रेय जो है उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय योगी जी को देना चाहता हूँ। हमारे गन्ना मंत्री सुरेश राणा जी हैं, उनको भी देना चाहता हूँ। ऐसा हुआ कि उत्तर उत्तर प्रदेश के अंदर आपको ये देखेंगे, पिछले वर्षों का देखें, उत्तर हमारी सरकार आने से पहले का भुगतान का हिसाब देखिए, अब का देखिए, लगभग चालीस हज़ार करोड़ रुपए ज़्यादा किसानों को भुगतान किया गया। पश्चिमी उत्तर प्रदेश की समस्या रही है, मैं आपकी बात से सहमत हूँ। और ये जो प्राइवेट शुगर मिल के जो मालिक हैं, दुर्भाग्य से जो बरसों से इस प्रकार करते रहे कि इस साल का भुगतान अगले वर्ष करना है, ये सारे के सारे ग्रुप जो हैं वो सारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अंदर रहे हैं।
जी।
मैं किसी का भी नाम न लेते हुए मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि इस पर बहुत प्रेशर आया, बहुत दबाव बनाया गया। हमारी उत्तर प्रदेश की सरकार ने इन लोगों को सॉफ्ट लोन दिया, भारत सरकार ने उसमें मदद की और तब जा कर के ज़्यादातर किसानों के गन्ने का भुगतान हुआ। ये वास्तव में किसानों के साथ बहुत बड़ा अन्याय था कि किसान अपना गन्ना दे रहे हैं, अपना पैसा मांग रहे हैं, वो अपनी फसल का पैसा मांग रहे हैं, किसी और का नहीं, लेकिन उनको समय पर नहीं मिलता था।
जी। जी।
लेकिन ये, और मुझको लगता है अब भारत सरकार की तरफ से एक जो नई स्कीम आई है, जिसको हम बोलते हैं बायोफ्यूल, जिसको हम बोलते हैं इथेनॉल कहिए, ब्यूटेन कहिए, इससे मुझको लगता है कि आगे आने वाले एक वर्ष में जिस प्रकार से पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लगभग तीन से लोगों ने, जो बिजनेसमैन हैं, उन लोगों ने बायोफ्यूल बनाने के लिए भारत सरकार को एप्लीकेशन दी है, अर्जी दी है।
जी।
मुझको लगता है एक बार बायोफ्यूल बनना शुरू हो जाएगा, एक गन्ने का किसानों की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी।
जी। आ, सतपाल जी, आप मोदी सरकार में, पिछली मोदी सरकार में आप पहले कार्यकाल में आप मंत्री रहे, शिक्षा मंत्री रहे। एजुकेशन की अगर मैं बात करूं तो खासतौर से बागपत और उसके आसपास का इलाका जो है वो जितनी शिक्षा का स्तर होना चाहिए, उस शिक्षा का स्तर जिस तरह का होना चाहिए उस तरह का जरा अभाव देखने को मिलता है। लोग मेहनत कश हैं, खेती-बाड़ी करते हैं, उस शिक्षा के संस्थान अच्छे बेहतर संस्थान खोले वहाँ पर, खेल की दृष्टि से अच्छे संस्थान वहाँ पर खोलें, इन सबको लेकर भी कुछ आपने किया?
ये आपका प्रश्न बहुत अच्छा है, मैं इसके लिए आपका धन्यवाद करता हूँ।
देखिए, विकास जो है केवल सड़कों से नहीं होता है।
जी।
ये बात जरूर है, सड़क अच्छी होगी तो लोग आएंगे, इन्वेस्टर भी आएंगे, शिक्षा संस्थान खोलने वाले भी आएंगे, हॉस्पिटल बनाने वाले भी आएंगे, सुरक्षा भी बढ़ेगी। लेकिन शिक्षा एक मूलभूत विषय है। ऐसे जैसे मैंने कहा कि शिक्षा के क्षेत्र में भारत सरकार की तरफ से केंद्रीय विद्यालय खोला गया और केंद्रीय विद्यालय चल रहा है, पिछले साल से चल रहा है और ये बहुत बड़ी उपलब्धि, एक क्षेत्र की उपलब्धि है। शिक्षा शास्त्री लोग तो ये कहते हैं कि सड़क से ज़्यादा केंद्रीय विद्यालय में लग बहुत बड़ी उपलब्धि है। लेकिन ये बात सही है कि जो शिक्षा का हमारा जो स्तर है, मैं कहता हूँ पहले के मुकाबले भी गिर गया है। अच्छा होने के मुकाबले आजकल की इस प्रगति के ज़माने में जहाँ इतनी साइंस और टेक्नोलॉजी हो, जहाँ शिक्षा का स्तर ऊंचा होना चाहिए था, हमारा शिक्षा का स्तर जो है क्षेत्र में गिर गया। मैं अपने क्षेत्र की बातें कर रहा हूँ और हो सकता है उत्तर प्रदेश के अंदर भी ज़्यादा हम लोग कोशिश कर रहे हैं, सरकार कोशिश कर रही है। देखिए, हम लोगों को पहले जिस प्रकार के अच्छे ट्रेंड टीचर होते थे, चाहे उन्होंने बीएड की डिग्री न ली हो, एमएड की डिग्री न ली हो, लेकिन बहुत समर्पित अध्यापक और प्राध्यापक होते थे।
जी।
धीरे धीरे ऐसा हो गया कि हम लोगों के उसमें शिक्षा क्षेत्र के अंदर, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, पंद्रह लाख से ज़्यादा टीचर इस देश में अनट्रेंड थे। भारत सरकार ने उन लोगों को इनको ट्रेनिंग को उनको समय दिया था, दो वर्ष का समय दिया था। धीरे धीरे टीचर जो है ट्रेन हो रहे हैं। आज जो है नई जो टेक्नोलॉजी आ रही है, जिसको मूक कोर्स बोलते हैं, जिसको मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज। अगर आपके पास टीचर कम है, आपके पास टेलीविज़न है, आपके पास इंटरनेट की सुविधा है, आप प्रत्येक विषय पर अच्छे से अच्छा कोर्स अपने बच्चों को दिखा सकते हैं, सिखा सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है इस क्षेत्र में मुझे भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, हमारे क्षेत्र को भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, सरकार को भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। जहाँ तक खेल का जो आपने प्रश्न किया, ये बड़ी खुशी है हमारे क्षेत्र के लिए कि हमारे क्षेत्र ने लगभग कई क्षेत्र, कई खेलों के क्षेत्र में, विशेष रूप से शूटिंग के क्षेत्र में लगभग 50% बच्चे पूरे देश के बागपत दे रहा है, केवल शूटिंग में। हमारे यहाँ के बच्चे जो हैं, 42 बच्चे हमारे अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी बन चुके हैं, 300 के लगभग बच्चे हमारे राष्ट्रीय स्तर पर जा चुके हैं।
जी।
खेल कुश्ती के क्षेत्र में अच्छे हमारे क्षेत्र को जो अच्छे अर्जुन अवार्डीज हमारे उसमें हैं। बास्केटबॉल में, वॉलीबॉल में, एथलेटिक्स में, आर्चरी, तीरंदाजी में हमारे बच्चे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन एक गड़बड़ है कि साई शूटिंग के क्षेत्र में तो हमको साई का एक सेंटर हमको मिला है, उसमें हमारे पास कोच नहीं। मैंने अभी पिछले हफ्ते पार्लियामेंट में प्रश्न उठाया था, जहाँ हमारे पास दो कोच होते थे, आज हमारे पास एक भी पूरा कोच नहीं, एक कोच भी आधा रह गया। वो आधे जो है हफ्ते में आधे दिन यहाँ रहता है और तीन दिन दूसरी जिलों में जाता है। तो जो सुविधा मिलनी चाहिए तो सुविधा नहीं है। और ये मांग मैंने पार्लियामेंट के अंदर की है कि इस क्षेत्र को एक राष्ट्रीय स्तर का खेल संस्थान चाहिए। हमारे बच्चे बहुत मेहनत कश हैं, ईमानदार हैं और हमारे हमारे इस देश को खेलों के क्षेत्र में बहुत ऊंचाई तक ले जाने में सक्षम हैं। इसलिए उसकी भी मैं यार भले लेकिन मैंने अपने लेवल पर, ये सरकार के लेवल से मांग कर रहा हूँ, लेकिन मैंने अपने लेवल पर, अपने स्तर पर एक इस बार एक कमेटी बनाई है पूरे लोकसभा क्षेत्र के लिए।
जी।
और एक हमारे बहुत ही एशियन चैंपियन रहे हमारे हमारे क्षेत्र का नाम रोशन किया, जिसको हम सुभाष पहलवान के नाम से जानते हैं, उनके अध्यक्षता में केवल खिलाड़ियों की एक समिति बनाई है। और मैंने उनको कहा है कि क्षेत्र में जिस भी गांव में जो भी खेल खेल अच्छा खेला जाता है, जहां हमारे बच्चों के पास पोटेंशियल है कि वो राष्ट्रीय स्तर पर जा सकते हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जा सकते हैं, उन बच्चों के हिसाब से, खिलाड़ियों के हिसाब से उनको जो भी सुविधा चाहिए, मैं सुविधा अपने एमपी लैड से दूं, उत्तर प्रदेश सरकार से मैं लाऊं, भारत सरकार से मैं मांग करके लाऊं, मैं ये सब सुविधा उनको देने का काम करूंगा। लेकिन अब उन वो कमेटी बनी है, सब जगह वो लोग जो घूम रहे हैं, पता लगा रहे हैं। मुझे लगता है कि आगे आने वाले वर्षों में निश्चित रूप से खेलों के क्षेत्र में हमारे क्षेत्र के बच्चे और अच्छी अच्छा प्रदर्शन कर सकेंगे।
जी आ, लेकिन एक सवाल आता है, खासतौर से वो उत्तर प्रदेश के संदर्भ में आता है, पश्चिम उत्तर प्रदेश के संदर्भ में आता है, कानून व्यवस्था का सवाल आता है। बहुत बड़ा सवाल एक डॉक्टर सतपाल सिंह जी ये रहा है, आपका इलाका जो रहा है, संसदीय क्षेत्र जो रहा है, आ, है जो आपका संसदीय क्षेत्र, उसके आसपास भी कई बार क्राइम की ऐसी घटनाएं सामने आती हैं, कानून व्यवस्था को लेकर सवाल उठते हैं, विपक्ष सवाल उठाता है कानून व्यवस्था को लेकर। इस पे भी मैं आपसे जानने की कोशिश करूंगा, क्योंकि आप मुंबई के पुलिस कमिश्नर भी रहे हैं। एक पुलिस कमिश्नर की दृष्टि से जो उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था का मुद्दा बनाया जाता है, क्या वास्तव में वैसी है जैसी विपक्ष बताता है, क्या कुछ उसमें सुधार हुआ है, यह भी मैं आपसे जानने की कोशिश करूंगा। फिलहाल समय एक छोटे से ब्रेक का है, आप देखते रहिए लोकसभा टीवी। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Saansad Se Samwad, और Saansad Se Samwad में इस बार हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की बागपत संसदीय सीट से भाजपा उम्मीदवार पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर सतपाल सिंह जी से। डॉक्टर सतपाल सिंह जी इस बार सत्रहवीं लोकसभा में भी चुनकर बागपत सीट से आए हैं। पिछली मोदी सरकार में वो मंत्री भी रहे, शिक्षा मंत्री रहे। हमने जानने की कोशिश की उनसे कि उन्होंने अपने पिछले पाँच साल के कार्यकाल में बागपत के लिए कौन से ऐसे काम किए जो जनता की सुविधा की दृष्टि से हम कह सकते हैं उपलब्धि वाले थे। लेकिन बात आती है उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था की, बात आती है बागपत और उसके आसपास क्राइम का हाल क्या है, अपराध का हाल क्या है, क्योंकि कई बार ये इलाका जो है आपराधिक घटनाओं के कारण सुर्खियों में आता है और विपक्ष सवाल उठाता है। डॉक्टर सतपाल सिंह जी, आपका ब्रेक के बाद एक बार स्वागत है। डॉक्टर सतपाल सिंह जी, आपने उपलब्धियां गिनाई, खूब सारी योजनाएं बताई, लेकिन बात आती है कानून व्यवस्था की। अगर कानून व्यवस्था अच्छी नहीं होती है तो कई तरह के सवाल उठते हैं, सरकार की योजनाओं का क्रियान्वयन नहीं हो पाता है, जनता सुरक्षित महसूस नहीं करती है। उत्तर प्रदेश के संदर्भ में अगर मैं ओवरऑल बात करूं, क्योंकि विपक्ष इस तरह के सवाल उठाता है कि उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था बिगड़ी हुई है, अच्छी नहीं है। आप मुंबई के पुलिस कमिश्नर रहे हैं, आपकी दृष्टि से आप कितना अंतर पाते हैं पिछले पाँच सालों में, क्योंकि अब तो वहाँ योगी सरकार भी है, आप भी वहाँ पर सांसद हैं बागपत में, क्या कुछ अंतर आप देखते हैं?
देखिए मनोज जी, जब मैं आया था 2014 में, उसमें उत्तर प्रदेश के अंदर समाजवादी पार्टी की सरकार थी।
जी।
मैं अपने क्षेत्र की बातें करता हूँ और इन जनरल उत्तर प्रदेश की बातें जो आपने प्रश्न उठाए।
जी।
उत्तर प्रदेश में तो लगभग रोजाना अपहरण की कहानी आप पढ़ते होंगे, उसमें आती थी, अखबारों में आती थी, मीडिया में आती थी। जब से योगी सरकार आई, आप लोगों ने देखा होगा अपहरण होने बंद हो गए। मेरे बागपत के अंदर लगभग रोज कोई ना कोई मर्डर होता था, हत्या ही होती थी, अवैध हथियारों से हत्या ही होती थी। उसमें बहुत बड़ा सुधार हुआ है। योगी सरकार आने के बाद मैं एक उदाहरण देकर आपको बताना चाहता हूं। मेरठ में जब से हम पैदा हुए तब से मैं सुन रहा था कि मेरठ में एक चोर बाजार लगता है।
जी।
पिछले साठ सत्तर वर्ष से चल रहा था। लोग आते थे, सबको मालूम है, चोरी का सामान बेचते थे, खुले आम मार्केट चलता था। योगी सरकार आने के बाद चोर मार्केट बंद हो गया। वाहन चोरी होती थी, वाहन चोरी का पता लगा लीजिए, आधे भी केस नहीं रहे। अपहरण का जैसे मैंने बताया, अपहरण बंद हो गए, लगभग बंद हो चुके हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है, राइट कितने होते थे, दंगे कितने होते थे,
जी।
पुलिस वालों के ऊपर हमले होते थे। एक तो अभी भी हुए, ऐसा मैं नहीं कह रहा कि बिल्कुल बंद हो गए। कभी-कभी इस तरह के केस होते हैं। देखिए, कितनी भी अच्छी सरकार हो,
जी।
कितनी भी अच्छी पुलिस हो, कुछ अपराध ऐसे हो तो उनको रोकना बड़ा संभव नहीं होता कई बार। उदाहरण के लिए जिसको हम पोक्सो बोलते हैं कि हम बच्चों को जो है सेक्सुअल ऑफेंसेस से कैसे बचाएं,
जी।
इस तरह के जो केस हैं कई बार ये संस्कारहीनता से आते हैं। मैं ये नहीं कहता हूं कि अभी सब कुछ अच्छा हो गया, सुधार हुआ है, बहुत सुधार हुआ है। एनकाउंटर हो रहे हैं आजकल गुंडों के साथ, बदमाशों के साथ, अपराधियों के साथ। आप देखोगे हर हर दिन नहीं तो हर हफ्ते तो आपको सुनेंगे उत्तर प्रदेश के अंदर एनकाउंटर हो रहे हैं, कितने लोग जो है घायल हो रहे हैं, अपराधी जो है भाग रहे हैं, जेलों में जा रहे हैं।
जी।
तो ये दिखाता है कि कानून व्यवस्था में बहुत बड़ा सुधार हुआ है। लेकिन कानून व्यवस्था अगर हम बहुत अच्छी चाहते हैं समाज को भी आगे आना पड़ेगा।
आपका क्षेत्र जो है वो ग्रामीण पृष्ठभूमि वाला है, गांव है और खेतीबाड़ी के लिए जाना जाता है, किसानों के लिए, कृषि के लिए जाना पहचाना जाता है। आपने पाँच साल में कोई गांव गोद लिया होगा, आदर्श प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना के तहत कोई गांव गोद लिया होगा आपने, उस गांव की हालत क्या है, उस गांव में क्या परिवर्तन आया?
देखिए, मैं सबसे पहले एक गांव लिया था बागपत ज़िले का, उसको हम पलड़ी गांव बोलते हैं।
जी।
देखिए, लोगों की अपेक्षा बहुत बढ़ती है। लोगों ने सोचा आदर्श गांव बनेगा तो हर एक प्रकार से आदर्श बन जाए, बन जाना चाहिए, सब सुविधा आनी चाहिए। इसके लिए कोई अलग से बजट नहीं दिया गया। सरकार की तरफ से हम लोगों का अपने प्रयत्न थे, M P M P led थी या सरकार से हम लोगों ने वो करके काम किया। पलड़ी में कोई ऐसी गली नहीं होगी जहाँ पर कोई खड़ंजा अच्छा नहीं होगा, अच्छी सड़क नहीं होगी। एक बैंक बैंक ब्रांच हम लोगों ने खोली, एक आर ओ सिस्टम दिया, सारे गांव के अंदर जो है सोलर लाइट दी, उसके अंदर तीन बड़े बड़े जो हम लोगों ने जो ट्रेनिंग सेंटर, ट्रेनिंग कैंप लगवाए, ताकि जो लोग अपना जो है महिलाओं के लिए ट्रेनिंग सेंटर, ट्रेनिंग कैंप करवाए, जो लोग उद्योग धंधा खोलना चाहते हैं उनके लिए किए। कई बार मेडिकल कैंप लगाए, पशुओं के लिए मेडिकल कैंप लगवाए हम लोगों ने। लेकिन एक सबसे बड़ी बात, मैं गांव के लोगों का बड़ा अभिनंदन करना चाहूँगा। गांव के लोगों ने कहा, और हम लोगों ने इस बात की शर्त भी रखी थी, गांव में दुकानें हैं, वहाँ नशे की चीज़ें भी बिकती थी।
जी।
नशे की चीज़ें आप समझते हैं। लोगों ने तय किया कि इस गांव के अंदर कोई भी नशीली वस्तु नहीं बिकेगी। हम लोगों का आपस में झगड़ा होगा, हम लोग थाने में नहीं जाएंगे, हम लोग आपस में बैठ कर के उसका फैसला करेंगे।
जी।
ये मैं कह सकता हूँ कि आदर्श की तरफ गांव जाने की तरफ का हुआ है। तो धीरे धीरे देखिए बड़ा सुधार होता है। लेकिन जैसे मैंने कहा, तालाब का हम लोगों ने तालाब की सफाई करवाई, अच्छा जो है वो तो खैर हमको भारत सरकार से भी कुछ पैसा उसमें मिला कि हम लोग अच्छे तालाब वहाँ बना सकें। लेकिन अभी भी आदर्श गांव बनाने के लिए बहुत कुछ करना बाकी है, ताकि हम उसमें कर सकें।
बाकी है। जी। भविष्य की योजना क्या है? सत्रहवीं लोकसभा के आप सदस्य हैं अब, तो आगे पाँच साल में आप क्या करेंगे? कोई ऐसी योजना जो आप चाहते हैं बागपत में वो जरूर आए?
देखिए, एक तो मेरी बहुत इच्छा है, कोशिश भी कर रहा हूँ, पार्लियामेंट में मैंने सवाल उठाया है। हमारे लगभग पचास साठ हज़ार लोग रोज़ाना दिल्ली आते हैं, हज़ार लोग केंद्र सरकार में काम करते हैं, लेकिन जिस प्रकार की ट्रेनें चाहिए वो हमारे पास अभी नहीं है।
जी।
दिल्ली के चारों तरफ बागपत क्षेत्र को अगर आप छोड़ दें, चाहे गाजियाबाद हो, चाहे नोएडा हो, चाहे फरीदाबाद हो, चाहे गुड़गांव हो, चाहे अलवर हो, सब तरफ जो है, चारों तरफ जो है मेट्रो ट्रेन गई है। बागपत में मेट्रो ट्रेन नहीं गई क्योंकि पहले कोई बात करने वाला नहीं था, कोई बागपत की बा, बातों को उठाने वाला संसद में नहीं था। मैं इस बात को संसद में उठा रहा हूँ। मेरी इच्छा है कि बा, बागपत में भी मेट्रो ट्रेन चले। बागपत बड़ौत हमारा जो है कासिमपुर खेड़ी तक मेट्रो ट्रेन जाएगी तो इस क्षेत्र को बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। किसानों का क्षेत्र जैसे आपने कहा, हमारे कितने लोग, ये केवल मात्र हमारे क्षेत्र का फ़ायदा नहीं होगा, दिल्ली के लोगों का कितना बड़ा फ़ायदा होगा।
जी।
उनको ताज़ा दूध मिलेगा, ताज़ा फल और सब्जी मिलेंगी, कितना उनको इसको फल फूल मिलेंगे। हमारे यहाँ फूल की वो अच्छी खेती होती है, इससे बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। हमारे हमारे लोग जो यहाँ दिल्ली में आकर रहना पड़ता है, शाहदरे में आकर रहना पड़ता है, कई बार तो आपको मालूम है इस तरह के क्षेत्र में जाकर रहना पड़ता है। कुछ लोग तो गंदे नाले के पास रहते हैं, सुविधा नहीं मिलती है, बच्चों को दूध अच्छा पीने को नहीं मिलती है, परेशानी में लोग रहते हैं। अगर ये सुविधा हो जाए, ये जो लाखों लोग मेरे क्षेत्र के दिल्ली के अंदर कम से कम दो लाख लोग रहते हैं, अगर ये सुविधा मिल जाए मेट्रो ट्रेन चलने लोग यहाँ पर जहाँ इतना यहाँ के जो है दिल्ली के संसाधनों पर जो इतना प्रेशर इतना दबाव आता है, पानी चाहिए, बिजली चाहिए, सब कुछ चाहिए, रहने का चाहिए, ये सब लोग अपने अपने गांव में अगर रहेंगे तो दिल्ली के ऊपर दिल्ली का भी बोझ भी कम होगा। हमारे क्षेत्र के लोगों को जो डबल डबल एस्टेब्लिशमेंट रखते हैं उनको ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये दिल्ली के लोगों को फ़ायदा होगा, क्षेत्र को भी फ़ायदा होगा, दिल्ली को फ़ायदा। एक तो मेट्रो ट्रेन आना चाहिए नंबर दो, जैसे मैंने पहले कहा था, हमारे बच्चे जो खेलों में अच्छे हैं उनके लिए एक ट्रेनिंग सेंटर बन जाए तो हमारे बच्चे इस देश का और उत्तर प्रदेश का नाम रोशन करने में समर्थ हैं, वो हो सकता है।
जी।
नंबर तीन, मैं चाहता हूँ मेरे इस क्षेत्र के अंदर हमारे हज़ारों लोग रोज़ाना मेरठ और दिल्ली इलाज के लिए आते हैं और मेरे ऊपर सबसे बड़ा प्रेशर ये है, कोई बोलता है एम्स में एडमिशन करा दो, कोई बोलता है इस हॉस्पिटल में एडमिशन करा दो, रोज़ाना का मामला है।
जी।
अगर अच्छा हॉस्पिटल कोई बन जाए, मैं तो चाहता हूँ एक मेडिकल कॉलेज आए।
जी।
मैंने माननीय योगी जी से इस बात के लिए प्रार्थना की है, भारत सरकार से भी मैं कर रहा हूँ, एक मेडिकल कॉलेज या हॉस्पिटल आ जाए। ये केवल मात्र बागपत के लिए नहीं, जो दिल्ली के हॉस्पिटल में दबाव आता है, प्रेशर आता है, वो कम होगा, पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश का फ़ायदा होगा, हरियाणा के लोगों का उसमें फ़ायदा होगा, वो उसके अंदर होना चाहिए।
जी।
मैं तो ये भी चाहता हूँ कि हमारा जो है आज वाटरवेज की बात चल रही है, जमुना हमारे पास से गुजरती है, हमारे छपरौली को और बागपत को वहाँ वाटर पोर्ट क्यों नहीं बनाया जाए?
जी।
ताकि लोग सड़क से ट्रेन से आने के बजाय अपने सामान को लेकर के जब सस्ता ला सकते हैं, बिना ट्रैफिक जाम के यहाँ पर आ सकते हैं, वाटरवेज बने। मैं इसके लिए इसके लिए इसके लिए भी कोशिश कर रहा हूँ।
जी अच्छा, मुझे ए, एक बार छोटा सा जवाब आप और दे दीजिए। जो सांसद निधि होती है, पिछले पांच साल में आपने उसका उपयोग कितने प्रतिशत में किया, कितना उपयोग किया आपने?
देखिए, जितना पैसा हमको मिला लास्ट किस्त हमको इलेक्शन आ गया, वो रिलीज नहीं हुई थी और मेरी नहीं है, और लगता है पूरे देश के अंदर इस तरह का मामला था, उस उपयोग किया है, उपयोग किया है।
जी, जी, कह सकते हैं नब्बे पचानवे फीसदी पैसा आपने उपयोग किया। जी चलिए डॉक्टर सतपाल सिंह जी, आपने हमसे अपने संसदीय क्षेत्र बागपत के बारे में विभिन्न मुद्दों पर बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो Saansad Se Samwad में आज इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।